दोस्तों, जन्माष्टमी के आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। रसोई के चटकारे विद Mallika में आपका स्वागत है। कृष्ण जन्माष्टमी के उपलक्ष्य में आज मैं ठाकुर जी को भोग लगाने के लिए आपके सामने कुछ ऐसी डिशेस की रेसिपी लेके आई हूँ जो बनाने में आसान है, जल्दी बनती है, घी उनमें बहुत कम यूज करते हैं। आज हम बनाएंगे लौकी की लौज, धनिया की पंजीरी, रामदाने की खीर, समा के चावल, सिंगाड़े के आटे का पटोरा और कृष्ण जी का फेवरेट मेवा पाग। चलिए बनाएं।
लौकी की लौज बनाने के लिए हम लेंगे एक लौकी और इसको पील कर लेंगे। कोशिश कीजिए लौकी कच्ची होगी उतना ही ज़्यादा अच्छी आपकी लौज बनेगी। इस तरीके से हमने इसका निकाल लिया और अब इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। ये लौकी हमारी घिस चुकी है। अब चलिए लौज बनानी स्टार्ट करते हैं। लौज बनाने के लिए सबसे पहले खोआ बना लेंगे। उसके लिए मैंने पाँच सौ ग्राम से थोड़ा ज़्यादा दूध लिया है। खोआ तैयार। लौज के लिए चढ़ा दीजिए एक ग्लास पानी, दो टेबलस्पून चीनी। चीनी घुल गई है, इसमें डाल दीजिए लौकी और लौकी को इस चीनी वाली चाशनी के पानी में हम थोड़ी देर पकने देंगे। ये देखिए लौकी ने जो पानी छोड़ा था, जो भी था, सब इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी और इसके साथ ही डाल दीजिए एक टेबलस्पून खोआ। अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे। खोए के साथ ही इसमें डाल दीजिए ये ग्रीन कलर। ये लौज हमारी अब हो गई है तैयार। एक कंटेनर में घी लगा करके अब इसको हम निकाल लेंगे। अब इसे इसी स्पैटला की हेल्प से पूरे में स्प्रेड कर लीजिए। अब इसको कर लेते हैं ऊपर से हल्का सा डेकोरेट। धनिया की पंजीरी बनाने के लिए हमने लिया है धनिया। इसको धीमी आंच पे भून लीजिएगा जब तक इसमें से खुशबू ना आनी शुरू हो जाए। धनिया भूनते वक्त ही इसमें डाल दीजिए दो चम्मच घी। जन्माष्टमी पे धनिया की पंजीरी इसलिए बनाते हैं क्योंकि कृष्ण जी को हम अन्न का भोग नहीं लगाते हैं। ये पंजीरी हमारी भुन गई है, अब इसे बंद कर दीजिए और ठंडा होने दीजिए। ये देखिए धनिया हमारा ठंडा हो गया है। अब इसमें जितनी हमने धनिया लिया था उतना ही पूरा डाल देंगे। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए सात से आठ बादाम बिल्कुल बारीक कटे हुए, मखाने दस से बारह, किशमिश और मींगी। और ये हमारी धनिया की पंजीरी भी तैयार हो गई। समा के चावल बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ये आधी कटोरी चावल भिगो दिए थे। अब हम इन्हें बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए सबसे पहले एक चम्मच घी, इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा जीरा। ये थोड़ी सी मूंगफली हम फ्राई कर लेंगे। मूंगफली भुन गई है, इसमें डाल दीजिए एक ग्लास पानी।
और उसी पानी में हम डाल देंगे एक छोटा आलू। उसके साथ ही उसमें डाल दीजिए, क्योंकि हमने आधी कटोरी चावल लिए थे तो एक चम्मच नमक, आधी चम्मच काली मिर्च। चावल को मैंने जाली में निकाल लिया था, इसको अब हम पानी में डाल देंगे। थोड़ी देर के लिए पकने के लिए ढक कर रख देंगे। ये देखिए चावल हमारे बन के रेडी हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक नींबू। पटोरा बनाने के लिए सबसे पहले हम सिंघाड़े के आटे को भून लेंगे। इसमें एक चम्मच घी डाल दीजिएगा साथ में ही। देखिए इसकी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब इसमें पानी डालना शुरू कीजिए, जैसे आप हलवे के लिए करते हैं। ध्यान रखिएगा गुठली नहीं पड़नी चाहिए। धीरे धीरे करके गाढ़ा होता जाएगा। ये देखिए गाढ़ा होने लगा है। अब हम इसको फ्लेम पे से उतार लेंगे और एक प्लेट में घी लगा करके इसकी बर्फी जमा लेंगे। इसको इसमें डाल के ठंडा होने देंगे, ये जम जाएगा। ये देखिए पटोरा हमारा जम के तैयार हो चुका है, ठंडा हो गया है। अब इसको हम डायमंड की शेप में इसकी कतली काट लेंगे। इसकी कतली निकाल लीजिए। ये देखिए इसकी सारी कतली निकाल के मैंने तैयार कर ली है। एक कटोरी में थोड़ा सा दही ले लीजिए, उसमें डालिए थोड़ा सा नमक। सेंधा नमक व्रत में खाया जाता है तो वही यूज़ कीजिएगा। और उसके साथ में हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च। एक बाउल में कतली लगा लीजिए और इसके ऊपर डालिए और ये खाने के लिए तैयार। रामदाने की खीर बनाने के लिए सबसे पहले दूध उबाल लिया और उसमें हम धीरे धीरे करके रा, रामदाना डालते जाएंगे। रामदाने को इसमें फूलने दीजिएगा। इसमें मिक्स हो रहा है, इसको धीमा कर दीजिए। दो से तीन मिनट के अंदर रामदाना फूल के रेडी हो गया है। इसमें देखिए मैं थोड़ा सा पहले डाल रही हूँ किशमिश और बादाम ग्रेटेड वाला, और उसके साथ ही इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ खोआ। ये आपके लिए टोटली ऑप्शनल है। लगभग एक लीटर दूध के लिए मैं लूँगी पाँच से छः चम्मच चीनी। खीर में देखिए उबाल आ चुका है और खीर हमारी परोसने के लिए तैयार हो चुकी है। मेवा पाक के लिए सबसे पहले हम ये मगज मींगी इसको हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, जिससे ये थोड़ा फूल जाए विदाउट घी। देखिए मेरी मींगी फूल गई है, इसको हटा लेते हैं। अब इसी में एक बाउल गोले का बुरादा डाल करके उसे भी हल्का भून लीजिए। ये भी भुन गया है, इसको निकाल लेते हैं। अब ले लीजिए थोड़ी सी मींगी और मैंने ये बादाम है जिन्हें काट लिया है, हल्का हल्का उन्हें भी भून लीजिए, इनको भी निकाल लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। मखानों को हम इसमें हल्का रोस्ट कर लेंगे। ये भी भुन चुके हैं। मखाने और मींगी को हम ग्राइंडर में चला के और हल्का बिल्कुल एक राउंड हमें लेना है। चलिए अब चाशनी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए इसके लिए मैं आधी कटोरी के करीब पानी डालूंगी और उसमें डाल दूंगी कोई एक बाउल भर के चीनी। चीनी के घुलते वक्त ही इसमें डाल दीजिए एक चम्मच और घी। ये देखिए चाशनी हमारी रेडी हो गई है। यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए होती है। अब इसमें मैंने डाल दिया है मखाने और मींगी, और इसके साथ ही आप इसमें डाल दीजिए गोले बादाम और चिरौंजी। इसको अच्छी तरीके से मिला लीजिए। ये देखिए अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम एक प्लेट में घी लगा करके और जमा लेंगे। इसे अब थोड़ा देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दें।
दोस्तों, आपको जो मैंने छह रेसिपी शेयर करी हैं, यकीन मानिए घी का तेल उनमें मैंने बहुत कम यूज़ किया है। हल्की है, सारे दिन व्रत करने के बाद में शाम को आप ज़्यादा भारी नहीं खाना पसंद करते हैं। बनाइए, खाइए, स्वस्थ रहिए। तब तक के लिए take care, happy Janmashtami, bye.